किसी भी बडिंग एंटरप्रेन्योर के द्वारा एमर्जिंग एंटरप्राइज में कंपनी की branding का महत्व बहुत ज़्यादा होता है। एंटरप्रेन्योर और प्रोडक्ट design टीम प्रोडक्ट के design के साथ साथ कंपनी के ब्रांड के design के बारे में भी सोचते हैं। अब इस video में हम ये समझने का प्रयास करेंगे ब्रांड होता क्या चीज़ है, ब्रांड का महत्व क्या है किसी भी कंपनी के लिए। branding को समझने के लिए पुराने ज़माने के स्टोरी को याद कर लेते हैं। जब घरेलू पशुओं को एक चरवाहा चराने के लिए ले जाता है तो वो करता क्या था कि विशेष रंग से उन पशुओं में छाप लगाया करता था। ये इसलिए की जाती थी ताकि जब उनके पशु दूसरे चरवाहों के पशु से घुले मिले तो उनमें एक अंतर स्पष्ट देखा जा सके। दूसरी बात, जब पशुओं को घर लाया जाता था शाम के समय में उनकी ठीक-ठीक गिनती भी की जा सके। branding दूसरे तरफ से ये भी की जाती थी, पशुओं में लोहे के सरिये से एक अंक उनमें डाले जाते थे या एक तरीके से एक पहचान बनाई जाती थी। बाद में कान में रिंग डाले जाने लगे और उससे पशुओं की branding होने लगी। दूसरे तरफ में दासत्व प्रथा में जब इंसान को दास बनाया जाता था उनके कान छेदे जाते थे और एक विशेष पहचान होती थी कि ये व्यक्ति किस मालिक यानी स्वामी का दास है। अब आते हैं कंपनी की branding और उसके महत्व के बारे में। कुछ एग्जाम्पल्स है, जैसे कोका कोला 1886 में इसकी branding करी गई, कॉलगेट 1873 में और फोर्ड मोटर कंपनी 1903 में इनकी branding होती है। और आज भी ये ब्रांड लोगों के माइंड में एक पहचान के तौर पर बना हुआ है। ब्रांड यानी ठप्पा, पहचान, सिग्नेचर आप जो करते हैं ये भी एक ब्रांड है। कई लोग जो अंगूठा का निशान लगाते हैं वो भी उनकी branding है, वो यूनिक है, वो किसी दूसरे व्यक्ति से मैच नहीं करता है। हर व्यक्ति विशेष अपने आप में अलग है, उनमें खूबियां हैं, वे अपने आप में एक ब्रांड जैसे हैं। किसी video में हम लोग ये भी चर्चा करेंगे कि आखिर अगर ब्रांड है, उसमें पहचान अपने आप में पाया जाता है, तो ब्रांड एम्बेसडर की ज़रूरत क्यों पड़ती है। हम लोग इसमें डिटेल से ज़रूर चर्चा करेंगे। लेकिन इस video में हम लोग ये चर्चा कर रहे हैं कि branding आखिर क्या है। एक पहचान होती है किसी कंपनी की और उस प्रोडक्ट के वैलिडेशन का एक तरीके से वो ठप्पा हो जाता है। अगर कॉरपोरेट टर्म में बात की जाए, ब्रांड एक ऐसी पहचान है जिसमें नाम होता है, एक तस्वीर होती है और उस नाम और तस्वीर के तहत उस कंपनी की पहचान होती है और उसी पहचान या ठप्पे के साथ कई डिफरेंट प्रोडक्ट्स प्रोड्यूस किए जाते हैं और इस तरीके से ब्रांड किसी कंपनी का एसेट बन जाता है। एसेट यानी संपत्ति, इनटेंजिबल एसेट। अब ये इनटेंजिबल है क्या? इनटेंजिबल वो एसेट है जिसे छुआ नहीं जा सकता है, जैसे आपका नॉलेज, नॉलेज को महसूस किया जा सकता है, Knowledge को सुना जा सकता है, लेकिन उसे छुआ नहीं जा सकता। तो ब्रांड भी किसी कंपनी का इनटेंजिबल यानी एक ऐसा असेट, संपत्ति है जिसे छूते तो नहीं है, लेकिन उसके बलबूते पूरे कंपनी की पहचान बनी रहती है। मैं आशा करता हूं ये video आपके लिए इंफॉर्मेटिव था। अगर ये video आपको इंफॉर्मेटिव लगा, इस video को लाइक ज़रूर कीजिए। इसी प्रकार के video में अगर आप बने रहना चाहते हैं और आप चैनल में नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर हिट कीजिए। इस video में इतना ही, मिलते हैं बहुत जल्द एक नए टॉपिक के साथ नए video में। तब तक के लिए धन्यवाद।